अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।
इस बीच प्रदेश भाजपा प्रमुख दिलीप घोष ने कोलकाता में संवाददाताओं से कहा है कि अब से ममता बनर्जी जहां कहीं जाएंगी उनका अभिवादन जय श्री राम के नारे के साथ किया जाएगा। दूसरी ओर उत्तरपाड़ा से विधायक prabeer ghoshal द्वारा पार्टी के दो पदों से इस्तीफा देने के बाद तृणमूल कांग्रेस ने उन्हें कारण बताओ नोटिस जारी किया है। घोषाल ने यह आरोप लगाते हुए इस्तीफा दिया था कि पार्टी के एक ताकतवर वर्ग द्वारा उन्हें अपने निर्वाचन क्षेत्र में काम नहीं करने दिया जा रहा है। घोषाल ने यह स्पष्ट किया था कि वह विधायक के पद पर बने रहेंगे और तृणमूल छोड़ने का अभी उनका कोई इरादा नहीं है। एक सूत्र के अनुसार पार्टी ने घोषाल को नोटिस जारी कर पूछा है कि उन्होंने पार्टी के आंतरिक मामलों को प्रेस के सामने उजागर क्यों किया। इसके साथ ही पार्टी ने भविष्य में ऐसा ना करने के प्रति चेताया है। घोषाल ने हुगली जिला समिति और तृणमूल के प्रवक्ता के पद से इस्तीफा दे दिया था। उन्होंने संवाददाताओं से कहा, मुझे यह निर्णय लेने पर बाध्य होना पड़ा क्योंकि पार्टी में एक लॉबी है जो मुझे अपने निर्वाचन क्षेत्र में काम नहीं करने देना चाहती। लोगों की जरूरतों को देखते हुए मैं विधायक के तौर पर काम करता रहूंगा। उन्होंने यह भी कहा कि उनके उत्तरपाड़ा सीट से दोबारा चुनाव लड़ने की स्थिति में उन्हें हराने की साजिश भी रची जा रही है। उधर पश्चिम बंगाल के भाजपा प्रमुख दिलीप घोष ने तृणमूल कांग्रेस सुप्रीमो ममता बनर्जी पर परोक्ष रूप से तंज कसते हुए कहा है कि राज्य के लोग हवाई चप्पल नहीं पहनना चाहते क्योंकि वे अब जूते पहनना चाहते हैं और भगवा पार्टी उनके लिए इसकी व्यवस्था करेगी। दिलीप घोष के बयान पर तृणमूल कांग्रेस ने पलटवार करते हुए कहा है कि ममता बनर्जी चप्पल पहनती हैं क्योंकि वह सादगीपूर्ण जीवन में विश्वास रखती हैं और उन्होंने किसी और को चप्पल पहनने के लिए कभी जोर नहीं दिया। दिलीप घोष ने कहा, सर्दी का मौसम है इसलिए लोग हवाई चप्पल नहीं पहन रहे हैं। हम आपको बता दें कि चप्पल इसलिए चर्चा में आई क्योंकि तृणमूल कांग्रेस के सांसद और मुख्यमंत्री के भतीजे अभिषेक बनर्जी ने कहा था कि अप्रैल मई में चुनाव के बाद भी राज्य सचिवालय में हवाई चप्पल की मौजूदगी बनी रहेगी। इस पर दिलीप घोष ने कहा, लोगों को हवाई चप्पल की कहानी से बेवकूफ़ बनाया गया, लेकिन अब वे फिर से उसे पहनने को तैयार नहीं हैं। लोग अब जूते पहनना चाहते हैं और भाजपा उनके लिए इसकी व्यवस्था करेगी।